जैसा कि हम जानते हमारे वीच बे हम सब के मेंटर हमसब के महां गुरु इंडिया कि मानिने के सी सराज चुके हैं आपकी ज़ो जहांब पर न ही दुत के सम्माल शांदार निच्छी बहुत बहुत दन्यवाद बट में चारों के एक बार में दस मिट का मुझा टाइम दीजिए आप जब सके दिवेदी जी है और भी बहुत सरे हमारे लीडर है बहुत चाहिए आपकी बड़ी बड़ी पर टीम में आने वाली है तुम्हें रभी जी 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 कमले सर जी पढ़ना से कमले सराजी है तो मैं इसमें इन्वाइट करता हुआ हुआ है नगरी बहुत बहुत धन्यवाद आरवी दुवेदी रीवा मद्द प्रदेश से रीवा में मेरा ट्रेडिसन बीस है मेरे दो होटल है इस्टोन को सर प्लांट है और मैं अब गुटल क्या से दे दिया हूँ आर्षियम जीता हूँ बस सभी सिनियर साथियों से जितने भी लोग लगवग 500 लोग इस सिस्टम में दिवे हुए हैं मैं सबसे निवेदन करूँगा कि ये यूम तो इसकी सीट पुलो चुकी है अभी भी मौका है सर ने 10 मिनट का समय दिया है तो हमारे अब सब के पास 5-7 मिनट का समय है अधिक सधिक लोगों को बुलाएं जितने लोग भी आज मीटिंग में आ जाएंगे निशित लूप से उन सब की जिंद्गी बदलने वाली है बहुत बहुत धन्यवाग बहुत आवार रभी साह जी सब्सक्राइब को एवरी मंडे एट पीम जै आर्सीम मेरी आवाज आ रहे है रभी जी असरा रही है बहुत बहुत धन्यवाद हम घर से बाहर है इसलिए ड्रेस में नहीं है इसके लिए सब से छमा और ठंड बहुत है इसलिए जैकेट पहने हुए और केशी सब्सक्राइब में आ जाएंगे तब तक आप लोगों ने हमको इन्वाइट किया इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आप चाहते हैं कि हमसे दो-चार मिनट कुछ सुन दो-चार मिनट सुने जो लोग परचित हैं उनको तो जैर्सीम और जो लोग नहीं प परचे है नाम कमलेश्वर राय रानेवाले पटना विहार का ओम्र आज 30 साल 18 दिन कि क्वालिफिकेशन दूसरी कलास के और इस आर्शीम बिजनेस में हम लोगों के नजर में कम्याब हैं कम्याबी भी मिली आज इस बिजनेस में आने से पहले 12 रुपे का नोकरी करते थे कपड़े के दुकान पर लेकिन आज इस बिजनेस के चलते मेरे दो बच्चे डॉक्र दो इंजिनियर बन चुके हैं उनको पढ़ाने में मैंने करीब-कर रुपे किये हैं. और इस सब का राज क्या है? बस आप लोगों के सामने एक मिनट में यह करने जा रहे हैं. इस सब का राज बस एक ही है, कि आर्षिये बिजनेस का सबसे बुधु आदमी हम है. इस सबका राज बस एक ही है कि RCM बिजनेस का सबसे बुद्धू बेक्ति हम है आज इस बेक्ति को आप लोग सुनने के लिए आए है किसी छबडा जी को उन्होंने कहा था कि कम्लेश अगर जिस दिन तुम बुद्धू बन जाओगे इस बिजनेस में कम्याब हो जाओगे बस एक लाइन जान लो कि तुमको कुछ नहीं आता है जो अप लाइन बताए उसको हूब वहू कर दो तुमको कम्याबी मिल जाएगी और हमने अप कुछ नहीं किया हमने अपना दिमाग नहीं लगाया जो केसी चावड़ा जी कहते थे जो जैन साब कहते थे कूब हुआ हो ही हमने किया कि साथ कोई माने या कोई नहीं माने कि मार्श मेरे जब इस मिटिंग बारे में हम लोग ईक करने जा रहे थे तो बहुत लोगों ने कहा कि हर मंडे को, साम को कितने लोग आएंगे, सुबा मिटिंग अपनी हो रही थी, लेकिन मजाक मजाक में हम लोगों ने इस मिटिंग को चालू किया, और अबने जैन सब को कहा कि सद्ध एक चीज़ एक इस मिटिंग में एक लाख लोगों को ला सकते हैं, एक नारा दे दिया ज और यहां नारा इतना हीट हुआ कि मार्च में जो मेरा बिजनेस था आज उसे तीन गुना बिजनेस हो गया और इसके लिए किया कुछ नहीं हमने कुछ किया नहीं गए नहीं गर से बाहर बस एक काम किया कि लोगों को कहा कि आप मंडे को मिटिंग में बैठो और जिस से मिलो अगर कोई रिष्टेदार भी आये तो उसको बोलो एवरी मंडे एट पीम और डोसी पडोसी से बोलो एवरी मंडे एट पीम सब्जी खरिदने जाओ तो उसे भी बोलो एवरी मंडे एट पीम लोगों ने कहा कि सब्जी वाले से वरी मंडे एट पीम बोलने का फाइदा क्य है कि अब आप बोल कर तो देखो। फैदा क्या है। अर जब को बोल्ग ना शुरू किये हम बताने का एक जरीआ मिल गया। एवरी मंडे एट पिम बोल बोल कर मार्श से अभी तक कम से कम 200 लोगों को हमने खुद से जोईन कर दिया जो कुछ जानते नहीं थे जिनको हम अर्शीम बता नहीं सकते थे केवल एवरी मंडे एट पिम करके हाथ मिलाया तो सामने वाले ने पूछा कि भाई एवरी मंडे एट पिम का मतलब तब हमने बताना सुरू किया कि एक संडे वाला एट पिम होता है एक मंडे वाला एट पिम होता है संडे वाले एट पिम से लाइफ बरबाद होती है और मंडे वाले एट पिम से लाइफ अबाद होती है और उसको बताना सुरू किया नत्यिजा आज की बीजनेस तीन गुणना ज्यादा, आप सभी लोगों से निवेदन है, आगरह है कि मंडे की मिटिंग में बेटने से एक से कहानी बनी, मेरा बीजनेस जब siitä कुनना ज्यादा हो सकता है, ता आप सभी का तीन गुणना ज्यादा ह हो सकता है चार गुणा ज़्यादा हो सकता है पांच गुना ज़्यादा हो सकता है I Monday की मिटिंग का आप पर मोसन कैसा करते हैं उस पर निरभार है कि आपका भी देसके साहगा हमने और कुछ नहीं किया कि यह वरी मंडे एट पिम्धर मेरे गुरुजी आएंगे वो बताएंगे और जो बताएंगे वो कर लेना और लोगों ऐसा करना शुरू किया नई टिकनिकल एक करोना काल में तीन नई टेकनिकल छोटे लेग में निकल गई रोल्टी कितनी निकली और कितनी अभी मार्च तक निकलने वाली है कैसे केवल एवरी मेंडे एट पिम से गुरुदेव केसी चावडाजी और जैन साब की बात सुनने से और हम चाहेंगे कि समय होगे आज सर के लिए आप भी सुने किमकि हम तो दुनिया के सबसे बुद्धू आपको सुननने वाले हैं जैयार्षियम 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 प्राइज साब ने बताया बाकई में एवरी मंडे एट पीम ने चमतकार कर दिया और जिन लोगों ने इसका फाइदा लिया है उनकी पिने हर महीने कोई नहीं निकल रही हैं और मार्च में धमा का होने बाला है कर रहा हूं कि इसके लिए सर पूरी तैयारी करते हैं सब्सक्राइबार मंडे को हमारे उपर ओलेल देते हैं अभी दोखों तैयारी पूरी चल रही है और सर पता नहीं आज कौन सा बम फोड़ने वाले हैं बम तो बहुत सारे बना के रखें उन्होंने लेकिन वो हमारी शमता है तो मैं चाहता हूं सभी साथी इस का पूरा-पूरा फाइदाल है हमें वो दिन्याद है जब हम सर को चेचे महीने पहले डेट मांगते थे और वो के देते की ठीके कुटाई अपनों बनाते हैं लेकिन ये सिस्टम का चमतकार है कि सर हर मंडे एट पिम हमने प्रिकट हो र सब्सक्राइब करता हूं हमारे सबके गुरू माश्टर आप दर सिस्टम इंडिया की सान जिनी की वजाए से आज पूर हिंदोस्तान अपने सपनों को साकर कर रहा है आपकी शांदार तालियों के वीच जो जहां पर है गुरूदों के शम्माने तालिया इन्वाइड करता ह सब्सक्राइब को मैं बहुत बहुत सुक्रियादा कर रहा हूं आप लोग ऐसा माहूल एक ऐसा समा बना देते हैं कि कंप्यूटर और मोबाइल में भी उच्छा पैदा हो जाता है और मतलब पहले कभी यह सोचा नहीं था कि एक्साइट्मेंट जो है वो टेक्नोलोजी के माद्यम से भी पैदा हो सकता है और इसलिए सब पहले हम लोग जो मिटिंगे करते थे तो उसमें बड़े-बड़े प्रोग्राम से और बड़े-बड़े स्टेडियम में किया करते थ पहले एक बार आया कि बहुत सारे फाइदे हैं बहुत सारे नुकसान फाइदा यह है कि एक साथ हम एक जिएक एकटे हो जाते हैं और नुकसान यह था कि यार इसमें एकसाइट्मेंट कैसे पैदा करेंगे और कैसे लोगों में उत्सा होगा लेकिन जब इस प्रोग्राम को मिटिंग को आप सब लोगों की बीच में करते हैं उसका आनन्द है मैं खुद बहुत उत्साइट रहता हूं हमेशा और जब सुरुवात होती तो मैं खुद देखता हूं कि जो जो माहोल मुझे दिखाई देता है तो मेरे को थोड़ा सी उसकी एनरजी मिल जाती तो मैं पांट्स मिनट इसले थोड़ा सब्सक्राइब करें तो आप सब लोग इतने साधन संपन्द हैं इतने मजबूत हैं इतने पॉलिसी मेकर हैं इतने गुर्णमान और ज्यानवान है कि आप सब लोग इस पुरी दुनिया में आपके सामने कोई किसी की कोई विसाथ ही नहीं आप सब लोग इतने ताकत पर हैं कि आप दुनिया के बड़े से बड़े योद्धाओं का बड़े से बड़े बिजनस्मेन का मुकाबला कर सकते हो मैंने बहुत सारी ऐसी बाते देखी है जो इस परिवार में होने के नाते मैंने मैसूस किया है कि जो इस परिवार की जो ताकत है मतलब उसमें जो समर्पड है उसमें जो डेडिकेशन है उसमें जो काम करने की सेली है वो अपने आप में एक बहुत अनुठा अनुभव है बिना किसी बेदबाव कि हम सब लोग मिलके जो एक प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं चली मैं अब अपनी बात्चीत सुरू करता हूं और दो जार इकीस की सियात्रा को अब हम कहां ले जाने वाले हैं आई ये बात्चीत स चाहते हैं कितना बड़ा करना चाहते हैं नॉर्मली कभी भी हम लोग जब अपने गोल बनाते हैं तो हम अपने इर्दगिर्द उस माहोल और अपनी काम और अपनी कारे सेली को देखके गोल बनाते हैं लेकिन यहां पे दो जार इकीस में कई चीजें ऐसी हो रही है और ऐसी आपको उसका आगाज भी हो गया कि है कि हम अपने जीवन का सारा का शारा गोल वह कहलें लोग गोल बनाते हैं शॉ token गोल बनाते हैं Temple बनाते हैं लोग ट्रूम गोल बनाते हैं लोगन यहां पर दो01 मैं आपका लोग गोल भी आपका दो जार किसम पूरा हो सकता है क्योंकि आपको एक बार अगर आपने जो भी सही रूप रहा बना के काम कर लिया फिर आपको उसके बाद आगे किसी और गोल को बनाने की जड़ते नहीं पड़ेगी है अब मैं यहां पे जादा कुछ बात को दर दर किये बिना म किसी के पीछे बहुत सारी वज़े भी है तो आईए मैं देखता हूं कि सबसे पहले 2020 की यह थियोरी क्या है जिस पर आप रमसर लोगों को मिलके काम करना है देखो इस बिजनस को काम करते करते 20 साल पूरे हो चुकी है और यह बात लगबग यहां पे बैठे हुए सभी सा होता है और विसे जुप से कोई अगर विएक व्यापार है अगर उस व्यापार को बीस साल पूरे हो जाए तो यह अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है 20 साल के पहले जब कंपनी की सुरुआत थी तो बहुत छोटी सी सुरुआत थी एक पैंट पीस जैसे एक प्रड़क्स से बिजनस की सुरुआत की गई राजिस्तान के बिलवारा सहर में किवल एक सहर में यह एक सहर मिलकी में क्या कौँगा एक दप्तर में इस बिजनस को सुरू किया गया एक कमपनी के फैक्टरी के आफिस में इसको सुरू किया गया और उसके बाद इस बिजनस की जो योजना थी जिसमें आप लोगों को लोगों के पास जाना है और इस business को बढ़ाना है ये पब्लिक के हाथ में था ये power पब्लिक के हाथ में थी तो वो power ने इतना काम किया आज भारत का कोना कोना जहान नहीं पहुँच पाया कोई भी कोई भी मतलब पिछले अगर मैं बात करता हूँ पचास साल सतर साल सो साल डेट सो सालों में अगर कोई भी कोई बिजनस एंपायर नहीं पहुँच पाया बहुत बड़ी बड़ी कंप्टें इंदुस्तान में काम करती है इंदुस्तान अपने भी बहुत विशाल कंट्री है 135 करोड की आबादी है और पूरी दुनिया जहां की कंप्टें इंदुस्तान में काम करती है तो जहां सो डेट सो सालों में आज तक कोई भी व्यापार जहा ब्रांड नहीं पहुच पाई आज तक जहां पर छोटी-छोटी कम्पनियों से लगे बड़ी-बड़ी कम्पनियां नहीं पहुच पाई जिनको काम करते हुए कई अर्सा हो गया है वहाँ पे आर्सिम ने अपनी पकड़ मनाई अपना सिस्टम मनाई अपना हर चीज को के बारे में फिर चाए वह हमारा डिलिवरी सिस्टम है चाहे हमारे पास प्रड़क्स की स्प्रेज है पर चाहे वह पैसा कमाने वाले लोगों की संक्या है पिर चाहे वह कितना पैसा हमने बिचोलियों से बचा के आम आदनी के बीच में दिया है, कितने परिवारों को हम लोग एंरोल कर पा रहे हैं, हेल्थ गार्ड ओल का हर मैने का टरनावर है, हमरे पास कई ऐसी विशेस प्रोड़क्ट सिरीज है, ऐसे बहुत सारे हमके काम कमनी कर चुकी है, बहुत सारे रिकोर्ड ऐसे हैं जो हमने हिंदुस्तान में दुनिया के तोड़ दिये, बीस साल, ये बीस साल का बहुत बड़ा रसा है, अब यहाँ पर इस बात को मैं आपके बीच में इतना इसलिए जोड़ देके कहना चाहता हूँ कि यह बीस साल में हमने जो किया वो अपने आप पे पहले ही बहुत बड़ है और उस बीस साल के काम को अगर मैं बात करता हूँ कंपनी के कुछ व्यवस्थाओं के बारे में लगबग एक सो पचास के आसपास कंपनी के डिपो अभी ऑपरेशन में आ चुके हैं डिपो या उस वेराउस की बात करूं जहां पर कंपनी का जो प्रोड़क्ट होता है व हो स्टॉक होता है वहां पर और वहां से फिर पूरे वारत की चितनी दुकाने अर्सम के माद्यम से फुलती है वहां पर उसकी सप्लाई होती है यहां पर आटा तेल मसाले कपड़े जूते होजरी कॉस्मोटिक्स फूड आइटम ग्रोसरी यह सारे कंपनी के डिपो होते हैं जहां पर माल पहुंचता है मैंने जब सुरूआत के आज के 20 साल पर एक भी डिपो नहीं था और सुरू के दो साल तक एक भी डिपो नहीं था नहीं कंपनी के ऑफिस से ही हम लोग माल उठाया करते थे यहां पर आज 150 बड़े-बड़े वेराउस हैं जहां पर किसी एक वेर यानि 2020 में कंपनी उतना ही बड़ा सेट अप सिर्फ एक साल में करने जा रही है और पूरी तैयारी के साथ में कि कंपनी अगर जहां डिपो खोले तो कंपनी को पता कि कौन-कौन से डिस्टिक अभी हमारे खाली है और वहां पे बिजनस कम है जादा है लेकिन कंपनी बड़ कि 10000-जुलाइट तक ही कंप्लीट हो जाए मतले दोजार 211 भी पूरा नहीं हो सकता 300 कि चार्सौ या पांत्सौ डिपो भी तो बड़ी बात नहीं है कि जिस स्पीड से हर मैने दस पंदरा बीस डिपो फाइनल हो रहे हैं अगर बीस डिपो एक मैने कियो तो पिर तो चे मेन पांच लाग की पूती से भी खुला हुए कुछ पांच लाग साथ लाग यानि जो ऊड़ी की सिरीज गीर या पे पांच लाग मिया दस लाग 20 लाग मि में तीस लाग में वेवस्ता ये कोई भी चीज बनती है कोई भी आज एकर मैं पहले दिन कंपनी चालू करो पहले दिन अगर में एक दुकान खोलू तो ने मेरी दुकान चलेगी ने परे पास विवस्ता होगी ने मेरे पास फाइनेंशल वाइबलटी होगी वक्त लगता है लेकिन दस हजार की संख्या है यहां पर एक बात पर मैं आपका जोड़ देना च था कि हम झाल से जादा से आज क्प लो यहां रहाशाू कर रही है और मजेदार बात है कि अब उतने के उतने जान से जाद़ बड़ी हैं वे राइटा है नहीं नहीं से न 돌 ने हो डवी ने में कृषिवे हैं क्योंसतु क्सिंद्रीं हैं वह 10जार ने से लेंशलو कर देना च सब्सक्राइब को सब्सक्राइब क्यार जब्सक्राइब को सब्सक्राइब ऑतने मार्केटिंग की टीम बीन उसका मतलब आपके market field में awareness के लिए earning sources भी चाहिए उतनी पूरी की पीछे management की team भी चाहिए उतनी survey की team भी चाहिए और market में जब आप बड़े होते हैं तो बहुत सारे competition में बहुत लोग आ जाने हैं तो competition में जब बहुत बड़ी-बड़ी कंपनिया में आज कंपनी सामिल है और top 100 में सामिल होने जारी तो आप समझ सकते हो कि बहुत बड़े-बड़े आपके competitor में बहुत बड़ी-बड़ी कंपनी आ जाती है लेकिन कंपनी उन सब के लिए बहुत बड़ी तैयरी कर रही है और वह तैयरी प्रोड़क्स सीरीज इस साल 2000 एक किसमें नहीं लांच कर देंगे मैं जब जब भी आप लोगों के बीच में मिटिंग करता रहा हूं तो मैं आपकी बीच में कुछ बताता रहा हूं कभी ऐसा करने जारी ऐसा करने जारी है तो कई बार लोग सोचते हैं कि यार यह सर बहुत मॉटिवेट कर देते हैं और ऐसा संभव थोड़ी नहीं या ऐसा कुछ हो जाएगा क्या लेकिन थोड़े दिन वाद हो जाता फिर कर देर आप आपने कहा तो बिल्कुल ठीक था मैंने का मैं बिल्कुल ठीक ही कहता हूं मेरा अनुमान कभी भी गलत नहीं जाता और मेरे को क कर लकुरे गा वो प्रॉड़म आप आगा मना अपर आप यह तो आएगा यह आएगा क्योंकि आर्सेम का तरीका है वो कुछ ऐसा है कि बिल्कुल एक आम आद्मी के घर में और दिल में बैठके का काम करता है घर मैं यानिंगी घर का हरद ब Obrig दिल से काम करने डरीक सकता है उस तरह की चीज़ीं पर कम दियारित आर्चिम तो आपको चावल भी ते रिख अगर बत्थी भी धे रिख इंप रुपय का सेंपू का पाउच भी दे रही है आप इससे अंदाजा लगा सकते हो कि यहां पे कंपनी का जो काम करने का तरीका है वो बिलकुल एक दम आम आदमी की बिलकुल सोच के बिलकुल अनुकूल है अब बिजनस अब देखे अच्छी बात क्या है कि देखो यहां पे अगर कंपनी 20 साल की तैरियां अगर आपके सामने रख रही है और कंपनी आपको यह कह रही है कि अब एक साल में वो उतना बड़ा सेट अप आपके बीचे में करने जा रहे हैं तो 20 साल में जितना बिजनस अभी कंपनी का हुआ है कंपनी का अभी लगबख 20 साल में जो कारबार हुआ है वह लगबख साड़े-चवदा-पंद्रह-थाजार क्रोड के असपास ट्रणोर अभी कंपनी का हो चुका है इन पिछले 20 साल में अब कंपनी क्या आप से यह उम्मीद कर रही है कि आप एक सा सारे के सारे मैदान में खुलके आजाए तो यह करना पॉसिबल है क्योंकि आपको पहले से कई गुना ज्यादा सुविधाएं पहले से कई ज्यादा आपको वेराइटी पहले से कई ज्यादा पहले से कई ज्यादा इंकम पहले से कई ज्यादा पहले से कई ज्यादा रखती है कि आप जो भी काम करोगे आपको जो काम करने का तरीका है वह आपको पांच साल के बराबर का काम भी अगर आपने कर लिया है अब बार यहां पर क्यों करना चाहते हैं तो पैसे कितने मिलने चाहिए है आप सब लोगों को पैसा कितना बनना को है तो था साल में बीस एक साल में पैसा कमा उन्होंने बीस साल में चितना पैसा कमा तो कमपनी आपको एक साल में 20 साल के बराबर का पैसा देने की तैयारी में है यह यह चाहती ही का आप एक साल में उतना पैसा ले लो अब क्योंको यहां है अगर मैं यह कहूं कि अगर जो मार्केटिंग प्लान और जो कमिशन केल्कुलेशन्स होती है उसमें आपको अचानक 20 यह पेसा बन जाएगा यह सम्भाव नहीं है क्योंकि जब आपका बिजन्स बड़ा होता तो काम करने वाले लोग भी तो जजादा हो जाते हैं क्योंकिक्व इंकम लेने वाला ज्यादा लोग हो गए तो और विसी बात है आपकी सटेबल्टी सेक्यूरिटी आपकी टीम पे दे रहा है यह बहुत बड़ी बात है और आज जानते हैं वो यह कैसे हो सकता है अच्छा एक कुछ चीजे में और सेर कर देता हूं कि कमपनी का ऐसा नहीं कि यह 20 साल के बाद यह 21 साल में तो बड़ी तैयरी है उसके बाद जो है मामला क्या होगा यहां पर तैयरियों का खोड खोल चुकी होगी एक लाइवरी अट्ओं अर्श एक लाग सेंटर का पींगा तो आपको जब तिस आरस्म सेंटर नहीं दिखेंगे अगर अपकी यातर पूरी नहींantine होगी अग circuits तो तो आपको जब तक 40-50 सेन्टर नहीं दिखिए और आप हिंदुस्तान के किसी कशियर किसी चुराइं तो और कुछ मिले नहीं मिलें लिगना आपको आप की व्यवस्ता आर्षिम का प्रिकेफ राषिम का डिलेवरी सेंटर और प्रार्ट्स्यम् के प्रॉडक्स आपको जरूर मिलेंगे यह अपने आप एक बहुत बड़ी त्यारी है अब आप सोचिए का अगर दस जार सेंटर खुल के कंप्री ने विश्यो की रितिवान मना रखा है तो एक लाख होने के बाद आप इस बिजनस को किस निगासे और किस पर देख सकते हैं मैं जब इन सब चीजों को देखता हूं मैसूस करता हूं तो मतलब उत्साइत होना तो लाजमी है और वह उत्सा मैं अगर आपके बीच में नहीं दे पाऊं तो यह फिर मेरी गुस्ता की हो जाएगी मैं चाहता हूं आज आप इस बिजनस पर भरोसा करिय हैं यहां पर कंपनी आपसे कुछ मांग हसे लेकिन आपको बहुत कुछ कुछ देने जाने के लिए कंपनी आपको कुछ काम करना चाहती है साच नहीं मांग जाती कि आपको करना की होगी बस आपके कारे सेली में बदलाव करने की जड़त होगी वह आपका फर्ज बनता है जो आपको करना चाहिए प्रोडक्ट रेंज जैसे आज यहां पर जुम्हें बात करूंगा क्योंकि सुरुआत में कोई भी प्रोडक्ट लाने में बहुत वक्त लगता है मुझे याद आती हो सारी वाते हैं कि समझे पहली बार जब कंपनी ने दो हजार दो में पहली बार वासिंग पाउडर और एक टूटपेस्ट और एक साबन लाँच किया था आज के अठारा साल प बनेगा कैसे हर चीज की ववस्ताइं गरनी है तो टूटपेस्ट की तरसे बन के आएगी उसका रेपर कहा त्यार होगा उसका डखकन कहा बनेंगे उसका रो मटल कहां मिलेगा और कौन कौन से इंग्रीड कहां से लाएंगे और उसके पैकेजिंग कहां से होगी कार्टन का लेबल का मतलब एक चीज को भी करने में बहुत सारी पजियत होती लिए आज क्योंकि कमपनी के फैक्टरियों में इतना कुछ सेट अप है और यहां पर आज कमपनी के पास बहुत बड़ा इंडिया लेवल का बैक अप है जहां पर कमपनी की फैक्टरियां हैं लेबराटरी मसीन इंजिनियर्स टैक्निशन पैकेजिंग मार्केट की रिसर्च उस सब कुछ है अब प्रोड़क लाना बहुत आसान काम है और दूसरी बात है आज टायब हो जाते हैं तो वह अपने आप में इतने सक्सम है को 23 की प्रोड़क्स की सुष्यों को 50 में 100 में मल्टी सिरीज में मल्टी का मतली नूटिशन के लावा और किसी ओर सिरीज में जाना और हमारे साथ एसोसेट बनाए रखते हुए वह सो दोसो पांट सो प्रड़क्स ला दे तो कोई बड़ी बात नहीं यह निया उनके लिए बड़ी बात निया आपके लिए काम करें बड़ी बात है मैं आपको तोड़ा आज यह वीजन करना चाहता हूं कि आज आप किस Бिजनस में हैं कही बार नहीं लोगह सोचते का मेंने जोइन किया केवाई सी कराई 1000 अपर कर नचिया यह क्या है आपको मैं चाहता हूं किए पता चले किया यह जए क्वым करका पाँछानेους तक पहुंचाने वाले हो यहां पर इस बिजनस के माद्यम से सिस्टम की ताकत से आप आपके जीवन के तमाम के तमाम सपने और आपके और आपके साथ पुछतों तक कि बड़े अराम से पूरे कर सकते हैं क्योंकि यहां पर देखिए कई बार उतने का हम लोग जो है हमारा एकदम विचार नहीं बन पाता एकदम हमें ख्याल नहीं आप पाता है करोड़ी बन जाएंगे और यह सौबाविक सी बात है देखो मैं आपको एक बार क्या मैं अगर सो मिटिंग भी कर दूंगा नहीं तो द हूँ वे आज आप हो सकता है मेंसे राती साही नहीं होंगी आज बहुत सारे साथी होंगे जिनको अभी कान करते हैं दो तीन मैने हुए और छे मैने होंगेजिजिवारा दो कोई पॉलिसी होती जो आर्सिम देना चाहता है हर किसी के साथ आइप नहीं करती कोई भी कमनी उठा के लिए ऐसा नहीं है जिनकी बिल्कुल मार्केटिंग पॉलिसी का तरीका जिसमें अपना पन हूँ जो प्रोडक्स की ट्रेनिंग भी कराए जो सर्विस भी दे सपोर्ट भ है प्रोड़ को टिकने का सवाल यह नहीं है यह वह आर्सिम का एक बिलकुल पार्टनर रसा है जो जाके दिल एक जान वाला इसाब किताव है गुड़ डोट हमारे पास एक ऐसा पार्टनर है जो आप टाटा बिल्ला आमानी के स्टोर पर चले जो सहला वहाँ इनी मिलता प्रोड़क्स आपको आर्ट सेम के प्लेटफॉर में मिलता है क्योंकि वो पार्टनर है वो बिलकुल एक दम ऐसा पार्टनर वारा जो हमारे को उस तरह की तहरी है जान से जब चाहो वैसी मदद मिलती है जहां पर प्रोड़क्स को अच्छा देना सप्लाई को बढ़िया करना जहां पर नएने पॉलसी देना लगाता ट्रेनिंग करना क्योंकि यह बिजनस नहीं यह बहुत एक्स्ट्राउडरी बना देने वाला बिजनस है वो कहते हैं कि अगर मेरे पास पैसा नहीं है और मुझे पैसा कमाना है तो मुझे अपने अपनी एफर्ट अपनी कैपाबिलि इना पैसा होता है वो पैसा लगा की करते हैं और जिनके पास बुढ़ी होती है वो बुद्धी लगा की कि वापार कर before करते हैं हमारे पास पैसा है नहीं अनका मीनिंग जैना बौदा है बड़ा प्यारा था कि वर एक आदमी के पास यह तो बुद्धी घ़िए पास पैसा नहीं है लेकिन पैसा कमाने की चाहत वो समणपर्ण वो अमीरों के ख्यालात वो बड़े सपने वो सिस्टम की पावर वो आपको उतना ही धनवान मना सकते हैं जितना एक पैसे वाला अपने आपको धनवान बनाने की सोचता है बलकि अगर मैं आर्सिम के बारे में बात कहूं तो आप आने वाले पांट सालों में हंदोस्तान के बड़े-बड़े औच्छे बिजनसमेंघ में को पीछे छोड़ दो गया इसका तरीकर ہو ऐसा है आप यहां पे इस तरह सरे से आने इसी को एक दूसरे को एक दूसरा दिखाई ने दे सड़क पे को जा नहीं पहले कि रात को इसके बावजू दो तिन तिन बजे पूरे इंदुस्तान जाग पड़ा तोफ़ा इतना कमाल का था क्या है कि जनवरी दो हजार की से जून दो हजार 21 तक देखो इस तोफ़े के दो लेकिन मैं दूसरे format की भी बात नहीं करूंगा मैं अभी आज मैं एक ही format की बात करूंगा वह बात क्या है कि जनवरी 2021 तक जून 2021 तक जो च्छे मैने नहीं आज से अगर इस मैने को एक मैना गिनता हूं तो च्छे मैने तक हमारे को अपनी छोटी लेक में पांच लाग बिजन बिजन्स वोल्यूम जनरेट कर देना है अब यहां पर कई बार किसी को यह लग सकता गया पांच लाग बिजन्स वोल्यूम करना है देखो यह यह बिलकुल मुस्किल नहीं होगा और अगर जिन्होंने अगर आज भी जोइन किया ने आज यानि जनवरी मैने भी जोइन तो यह साली भारी पड़ेगा हमके ने पर हैं यहां पहmeye यह नहीं कहना चाहता हूं कि सारी जम्यदारी आप की है आपकी जितनी जिम्म तरी आपके साथ कर रही यह कंपनी निरूह्कर आपको उतनी बड़ी तैयरी यह आपको करना worse पैंच लाग की वीकरलै जो की मेरे इस काम को अखेले नहीं करना है आपको बहुत सारी टीम होती है और अभी मैं आपको आगे और बताऊंगा जिससे हम यह सब चीजों को कैसे कर पाएंगे आप दीरे दीरे टीम मनाते हो नीचे से नीचे के लोगों को सामिल करते हो उनको सपोर्ट करते हो उनको को त्रेंइंग कराते हैं joka छोटे शल्स कमने ते रृखे हैं लोगी क्यों चुन॓ं जब मेरे पास काम करने की कुवँद है उच्छा है और मेरे पास अगर निंग की पावर में 10 लाग कमाने के औस और चोड़के कामाने की पहले परभी प्रयास तो करूं और क्यों नहीं करूं आपको जो मदद से यह सिस्टम की तरफ से और अब यहाँ ऐसा करने पर जो दोजार इकीस का जो वफा कंप्टी ने जो आपको और मेरे को दिया है वो क्या दिया है कि 10% से अधिक की ग्रोथ अगर में करता हूं जुलाई से लेके दिसंबर तक सोरियां पर कलती से जून लिखा हूँ है जुलाई से लेके दिसंबर तक है यह दस परसेंट से मैं अधिकी ग्रोथ कर लेता हूं क्योंकि जब मैं पांच लाग तक की वे ले जाता हूं जून तक तो मेरी जो अनुमानित जो ग्रोथ होगी वह 25% मन्तली 30% मन्तली 40% 50% 70% मन्तली होगी अब दस परसेंट भी कर लेता हूं आगे क्योंकि आगे बिजनस थोड़ा बड़ा हो जाता है तो कंपनी मुझे क्या तोफ़ा देती आई थोड़ा सा देखते हैं इस बाद को देंकि यहां पर सुरू के च्छे मैंने जून तक हमें काम क करके हम इस बिजनस को पांच लाग की छोटी लेग पर ले जाते हैं अब यहां पर कंपनी आपको दस परसेंट से ज्यादा का इंसेंटिव देती है और उसके लिए आपको जुलाई अगस्त और यहां दिसंबर तक आपको दस परसेंट की मिनिमम ग्रोथ मेंटेन करनी है अ आपको यह इंसेंटिव मिल जाएगा और यह क्या देती है कंपनी का आपका जो भी कमिशन बनता टेकनिकल अचीवर का अब आपको शाहिड हो पर करोड़ों लोग आगे एक रुपया एक रुपय का चेक आज तक अभी कमनी नहीं दिया अगर आज आज आपको एक मेने का चेक आपको एक्स्ट्रा डबल चेक देना चाहती है और वह चेक्व क्या है कि आपका एक लाग है तो दो हजाएगा, दो लाग है तो चार लाग है तो आट लाग है, वह आपका कुछ भी हो सकता है, यह आप कहों तो लिए जाना चाहते हैं, आपके उपर है। जून दो हजार एक्टीस अगर आप इस ग्रोथ को मेंटेंड करते हो अगर आप अपनी ग्रोथ को दसकी जिगे 15% मेंटेंड कर लेते हो जो कि मैं नहीं समझता है कि किसी भी एक अच्छे समर्पत वर्क्तिकली को मुस्किल काम है और 15 कर लेते हैं तो फिर यहां पर कंपनी आ मतलब आपके ओपर महरवा नहीं और यहां पर बीए चूकर ऑप नहीं किकि Скट है कि सबसाख है कोई बात नहीं हम सब कुछ तयार पूरे उसके लिए बोल अगर कल माली अगर कमपनी को कर रहाजार क्रोड़ पर बांटने पढ़ गए तो कमपनी को कोई बात नहीं सरी है आप ही का पैसा है यहां पे कंपनी की तैरिया इतनी जबरदस्त है और तोफ़ा इतना कमाल का है कंप साल आप काम तो गुना और जून तक अगर हम काम करते हैं और अगर अपनी ग्रोथ को यहां पर फंद्रा परसंट की जिए कि अगर मैं बीस परसंट मेंटन कर देता हूं तो यहां पर आपकी जो इनका मोटी वो चार गुना हो जाती है यह एक लाग का चेक आपका वह चार लाग हो सकता है दो लाग है तो आठ लाग हो सकता है पांच लाग हो सकता है तो बीस लाग हो सकता है पचास लाग है तो दो करोड़ हो सकता है एक करोड़ का तो चार करोड़ हो सकता है मतलब यहां पर कमणी ने नहीं लगाई यह सिलसला यहां पर खतम नहीं होता है और कमन कहती कि अगर आप अपनी ग्रोथ को और पांच गुना मेंटेंड कर लेते हो तो यहाँ पे आपको कंपनी पंच गुना पैसा देती है यह यह पांच गुना तक पैसा देने की कमणी तयारी आपके लेह के आई हैं अब मुझे बताने कि जरूत है कि आपके चेकों की साइज क्या होसकती है लेकिन मैं आपके एक एक अषास ख्रण बाखते हुआ है कि हमें करोरों के चेक आएंगे उसी कंबनी तेरे बेच रही है उसी कमनी के एक का सेंपों का पाँच भी घृत लोग करते हैं यह नमक तेल मसाले आटे में पैसा का रएगा झालुद्फ सबको पता इसकी पवर बहुत बड़ी है लेकिन समझना पढ़ेगा लूटने के लिए यह प्रड़क्ट नहीं है यह आम के लिए प्रॉ लूटा नहीं जा सकता कि या करोड़ों लोग क को घरो करों की घरों ज्टाय HOFF यह कंपनी पैसा बांट रही है अब लेना आcket यह को करना आप को सच्छमु जुमानदारी से बटाना चाहता हूं कि यह बात मैं आज आपको को मोटिवेट करने के लिए बिलकुल नहीं के ना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि इसकी एक ठोस योजना बनाईये, अपने सीनेर अपनाईय के साथ, अपने सीनेर साथी के साथ बैठीये, भले अगर आपने, आज ही जोईन क्यों किया हो उसको बोलिए भाया मुझे ये पैसा चाइये मुझे पैसा जी क्या प्लान एं ये तोफा एक साल का पूरी जिन्द के एश्वाराद की ये बात मैंने अगर जब कि एक तारफ की के एक तने पहले दिन खो और यह वाली टाइटल मैंदो फैसी दिन दखाई थे आपको ऑसके को उर्म कि क्टामपइन की घोस्त नहीं हो थी कि कम्पनी क्या क्थ symbolism करेंगे लेकिन क्योंकि एक तो theory लेके चलता हूं और एक बानिंग करता हूं कि एक साल कुछ ऐसा करेंगे और वह जब बात मैंने कई ती तब यह मारी नहीं बाइज आशी के बिना कुछ ऐसी तयारी आपके बीच में करना चाहरा था और ऐसी तयारी है आज भी है मेरी के उसके बिना भी एक साल कुछ करना है के मैं पूरी जंदगी काम नहीं करना प्रेंद एक s illness को बड़ा करना है स्टेबल करना है लॉक इंग करणी है मजबूत करना थाकिन जी बहूत बड़ा काम ऐसा कर लें के पूरी जन्दगी का काम अमारा एक साल में पूरा लेकिन यहां कि यह उसे निकलती है तो उपर वाला के सुन लेता है उपर वाले ने टीसी जी के दिमाग में बात गुसा दी किया केसी छावडाने को यह बात बोल दिये और उसको पूरा करने के लिए कोई साथ में मदद के लिए कुछ ने कुछ कर दो दो तारीक नया तोफ़ा रिलीज कर दिये हमें जो अभी मैं आपको आगे बीच में सेर करूंगा और पता चला कि जब हमने उसके काम किया उत्सा इतना जबर्दस था और काम करना स्टार्ट कि थोड़े दिन वाद फिर एग नया तोफ़ा जो यह आपका तोफ़ा आपके आथ वाला यह फिर रिलीज कर दिया अब मैं आप आपको बात कहना चाहते हूं कि देखो अभी यहां पर आपको वाकिए बहुत बड़ा काम करना है बहुत बड़ा करना चाहते हैं तो लोगों क तो आप बड़ी ठेयरी पे लाइए बड़े वीकल में बठाईए बड़ी यात्रा में सामिल करिये और मजबूत बजनस करके और सपूर्पर्ट करिए और उनको करिए इस ट्रैक पे लाने के लिए जो ट्रैक अभी मैं आपको बताने वाला भी हूँ या तो इस ट्रैक पे आने के लिए आप उनको तैयर करिए जो उस सिस्टम से काम करें क्योंकि मेरा 20 साल का तजरुबा क्या कहता है कि जो लोग सिस्टम से काम नहीं करते हैं वो फिर परेशान बहुत करते हूं परेशानी का कारण वो खुद ही बन जाते हैं क्योंकि वो देखो कोई भी आदमी बिना काम के तो पैसा कम नीज से नहीं मिल सकता सिस्टम के ट्रैक अभी मैं आपका आगे थोड़ा सा एक और एक जो पूरा पट्री है वो मैं आपके सामने सेर करूंगा उससे नीचे कोई चलता है तो फिर वह आपके लिए कोई खत्रे की गंटी है गंटी का मतलब आपके बिसम्स को स्लो कर देगा आपके लिए बहुत करें मुझों के अपती है के लेकिन अगर आप मेरे साथ काम करना चाहते है समय आपका वीइना दुस्ट नश्याइब और कि आटो मेरे त101 का करना चाहता हूँ तो मदस और विजित कॉरी मदद है यहाँ पे अब यह करना आपके लिए ज़रूरी भी है और मैं आप सब को एक बात कहना चाहत chemotherapy 2020 में अगर इश क्षब कोई कहता है किसर मृव्चाना चाहते हो तो मैं आपको बतना चाहते हुए क्या हो जाएगा वह चेल क्शेलेंज में आपको नाम गिरूंगा या मैं आपको बताऊंगा इतने लोगों को ने करके दिखाऊंगा यह लोग कहां तख पहुँच जाएंगे अब यहां पर जब तो यह भी कुछ बिजनस ऐसा ही है जहां पर आपको पूरी त्यारी के साथ खूदना चाहिए संगत बदलो अब देखो बदलना जरूरी है क्योंकर करोणपती बनने वाले तरीके में अगर आयो और अगर पुराने तरीके से जिनके लोगों के उच्छ में उठते बैठते हो तो वो कभी भी आपको बढ़ने नहीं देंगे वो करते हैं आपकी टांग खीच खीच के आपक साथ कम्यूनिकेट करिए देखिए हो सकता आपकी जीवन यात्रा भी तक 25-30 साल जो भी रही होगी उसमें आपके बहुत सारे रिस्तेदार होंगे आपके काम करने वाले साथ ही होंगे आप जिन लोगों की बीच में उठते स्कूल कॉलिज पूरा किया होगा वो होंगे ले कैसी पितरह से नए नक्सान पहुंचाएगा ना आपको कोई गव खराब करने की तरीखे मतायेगा लेकिन आपको काम्याभी की जैंडेकार देगा पिर दीन वह उसका करने लिए आपको उनके संगत में रहना जड़ूई है कि सिस्टम आधारीत बिज्नस करो जहां पर आपको कामियाब होना तो कामियाब होने के तरीखिये मिलते हैं आपको कैसे काम करो कि अभी कुछ चीजे में आपके शेयर करने वाला हूं अपना दिमाग मत लगा अपने जितना ज़्माग लगाऊगे आप परिषान हो जाओगे ज्यादा बेस्ट है ज्यादा बड़ी है कि आप जो सिस्टम बता रहा है उसमें सामिल हो जाओ और सभकों उसमें सामिल करते जाओ तो आप फ्री हो जाओंगे आप रिलाक्स हो जाओगा तो कभी पांचे जार का बिजनस किया, कभी तीन जार किया, कभी दो जार किया, कभी फिर पांच जार किया, ऐसे कम जदा हम करते रहते हैं क्योंकि हमने कभी गॉल सेट नहीं किया, और गॉल सेट नहीं किया, तो यहां पे अब हमारा जो बिजनस का ग्राफ है, वो ग्राफ करना पड़ेगा वह अब आप जिस भी मकाम पह। आपको यह ले SMITH अपको पॉलिसिप से आपको आना पढ़ेगा प्रात मिक्तअ करें मैं अगर आपको यह कहूँ हूं कि कि आप अपने जीवन में जो कुछ काम करते हो आपकी हो सकता एक नोकरी हो आपकी हो सकता एक दुकान हो आपका हो सकता कोई सप्लाई का काम हो आप हो सकता खेती करते हो आप सिर्फ यह देखिए कि आप अपने जीवन में जितने भी काम आप करते हो उन समय सबसे अमीर बनाने का कौन सा रास्ता है ऐसा कौ सा तरीका जो मुकावले में दुनिया के बड़े-बड़े उद्योकपतियों को पीछ चोड़ दे ऐसा कोंसा तरीका है जो आपको देश दूनिया घुमाना रूब तो वह आपको समझ में आएगा का आरसिम के लादा दूस्रा कोई अब क्योंकि यहां पर अमीर बनाने का तरीका है यहां पर आपका हर एक महीना या हर एक हफ्ता नहीं हर एक दिन नहीं हर एक घंटा नहीं अब आपका हर एक-एक मिनिट कीमती हो गया हर एक-एक मिनिट में आपको अपने कामों को अंजाम तक पहुंचाना चाहिए अभी यहां पे अगर आप क्योंकि तरीका ऐसा मिला है जिसमें आपकी पूरी टीम पूरी एनरजी के साथ काम करती है अगर आप सिर्व 20% भी एफर्ट करोगे तो आपको 80% रिजल्ट अपने आप बिल जाएंगे बसरते कि आप सिस्टम आधारित काम करो नीचे टीम में कर दिया तो मेरा काम तो असान हो गया नहीं कि नीचे काम कंपनी काम करवा रही है आपको भी इस पॉलिसी पे जब लोगों को लाओगे तो लोग अपने आप इसके उपर प्रात्मिक्ता से इस पर काम करना शुरू कर देंगे बस कुछ आफर्ट आपको करने हैं 100% काम आप नहीं सॉडा करेंगों का तोाप ठोड़ा काम करना पढ़ेगा बाकी काका करम आपका अप उनाल लगे है कैथे और करून पशिटी बंदा कितना वक्त लगएगा पांच गुना चीक में कितना वक्त लगना ऺए सब कुछ रह प्रन हैंनwort आप जो कुछ चाहते हो अप सब कुछ सोच लेकिन 2022 में सब कुछ कम्लीट को आप आप ऐसे मानकर चलो कर दो 42 आए गा ही नहीं सोच लॉक वह जार भाइस आएगा पर काम करने के लिए ही आएगा वांत्रमें क बारती है एक साल में एसा काम कर लो कितिकर हो एक से हो रहा होगा और दोजार 21 के लिए अभी आपके पास जो जनौरी से अगर मैं बात करता हूं तो बारा मैंने बारा मैंने कहलो साड़े गैरा मैंने कर लो यह आपके पास वक्त है हाँ यह है कि अगर आप यहां पर कोता ही करोगे तो आपको एक साल की जिए फिर पांच साल क आइए नेटवर्क के बारे में थोड़ी बात करते हैं लोग यहां पर मैंने एक तेवरी दी थी आप सब लोगों को और ते तेवरी का नाम है चार मैने में चार लेवल यह थिए थी दिसम्बर मैंने और लोगों ने इसके काम करना सुरू किया बढ़िया काम करना सुरू किया और यह थियोरी ऐसी कमाल की है इसमें आपका कुछ नहीं जा रहा है लेकिन यह आपको दुनिया के करते हैं कि वह सब ने आपके जीवन नमबर मैने में जिसका जो लेवल था दिसम्बर मैने में उसको उससे अगले लेवल पहाना था अब क्या क्या लेवल है वो अभी में चर्चाप के समने कर रहा हूं जनवरी में उससे अगले सीड़ी पहाना था फरवरी में उससे अगली सीड़ी पहाना था मार्च में उससे इसना पर निकल गया तो अब यहां पर जनवरी मैने में दूसरी सीड़ी किसी को पूरी करनी है क्योंकि आप यहां पर निकल चुका यह चार मैने के चार लेवल मार्च के मैने तक निर्धारित है और जो भी लोग ऐसा करेंगे उनका अच्छा सा सेलिबरेशन होगा और ये आदत बनाने कि हमारी पूरी एक तहरी और अच्छी व्यवस्ता है जिसके उपर सभी लोग बहुत तेजी से काम कर भी रहे हैं और ये थियोरी क्या है कि ये आपको सो परसेंट ग्रोथ देती है देखो ये बात तो मैंने दिसंबर मैंने में बताई आपको और हलांकि मेरी हमेशा सुरू से ये आदत रहे हैं कि मैं आपको एक सिस्टम आदारी चीजें बताओं अगर आप हम उस पर काम करते हैं तो हमारे ले काम तोड़ा सा असान हो जाता है इस सो पर्सेंट ग्रोथ का फर्मला या कंपनी 10 पर्सेंट के ऐपने डाल दे टी ने को दिब्ड ऊन действительно हैं नहीं को दिक्कत नहीं आएगी लेकिन पहले आंप इस थेॉरी को जाधा तेड़ी से काम करने के लिए अपने को मैदान में कुदना पड़ेगा और अदर डाल नी पड़ेगी के चार मेने में चार कदम जो जो लोग ऐसा कर रहे हैं उनको आप सेलिबरेट करिए उनको आप उनको मितलब संबोधन करिए उनको आप WhatsApp पे उनको congratulate करिए उनको आपकी छोटी-छोटी मिटिकों में आप उनको एक अलग जगे दीजिए आप इने ये देखो ये छोटी-छोटे काम है प्रोपर counselling करिए याद दिले कि आपका दूसरा लेवल है आपका तीसरा लेवल है लेकिन येगर काम आपने कर लिया आपके लिए काम बहुत आसान हो जाएगा ये च्यार लेवल क्या है आई ये थोड़ा सा इस पर थोड़ी सी चर्चा इसके उपर कर लेते हैं ये है पहला लेवल पहला लेवल क्या है पांच हजार बिजनस वॉल्यूम ये आपका लेवल है ये टार्गेट आपका कोई भी कंपनी किसी को भी अगर बिजनस करने के लि करना है कि आप कुछ लोगों को जोइन करा के लेवल पर कंप्लेट कर दो अब यार लोग करते हैं यह तो आप हमारी बेज्जिती कर रहे हो बोले यार पंच जार का यह भी को टार्गेट हुआ बोले टार्गेट का मतलब पचास जार बोलो एक लाक बोलो बात समझ में आती है यह क्या टार्गेट हुआ मैंने का साफ देखिए बात ऐसी है कि बोलने के लिए कुछ भी हो सकते है प्रक्टिकल करने की बात है और मैं ऐसे टार्गेट के बारे में बात करना चाहता हूं जिसमें इंदुस्तान का कोई आदमी मना करी नहीं पाए और अगर वो मना करता है तो फिर आपको समझ में आ जाना चाहिए का आपके लिए कौन आपके लिए फिट बैठता है ने पांच जार सूटा सा टार्गेट है और कोई भी आदमी बड़े आराम से दो लोगों को जोइन करा कि अगर अपने घर में दो दो जार रुपे की खरदारी करा देता है तो आ अपनी आपके लिए करोड़ों अर्बों रुपे के सेट अप लगा के प्रोड़क्ट बना रही है और अगर उनकी गर्में प्रोड़क्स आर्सिम के नहीं आये और किसी और कमनी का आया तो फिर इससे फाइदा क्या हुआ इसलिए यहां पे आप थोड़ा सा अच्छे का टार्गेट सेट करो पांच-पांच-पांच-ब nay ौर आपका का मदद करो पहले सेट करो फिर फेर पांच-पांच-पांच-पर चुरो और अगर किशी का कर पाए हम लोग जो कि मैंने में का बड़ा सेलिब्रेशिन प्रोग्राम हम जो करने जा रहें उसमें उनको सामिल कर पाएं तीसरा टार्गेट क्या हैं तीसरा टार्गेट है बीस हजार का यह अगर मैं अब इसको थोड़ा ऐसे मोल दूं कि पहले मैंने पांच-जार करो दू करो और टीम में उनका पांच-पांच कर वह हो और उनको भी आप यहीं बताते जाओ बस आपका काम असान होगी आप डायमेंट जाने तक आपको दूसरा कोई और फॉर्म लेगी जरूत नहीं पड़ेगी आपको हंड़ेट परसेंट डूपलिकेबल है मर्जे जितनों को ल क्या हैं कि मिनिम-म सोटी मैं आपकी 10-10000 की होनी चाहिए अनले यहां और यहां पर काम करते हैं आपकी बड़ी लेक जो है निश्ठी दूपलिकेट हो जाती है काम ओसान हो जाता है नेटवर्क बनाना है तो सबसे आसान काम है आप अपना दिमाग लगाओगे अपने तरीके से समझाओगे लोगों को बात समझ में नहीं आएगी मिटिंग में लाओगे लोगों को बात समझ में आएगी अभी तक मेरा 20 साल का तजरुबा ये कहता है कि 99 परसेंट आपके हो जाते हैं क्योंकि वो सीख जाते हैं समझ जाते हैं और वो जान जाते हैं कि मुझे लोगों को मिटिंग में मिठाना है अगर मिटिंग में आते हैं तो आप इस बिजनस को जितना जानना है वो सब मिटिंग में समझा दिया जाता है आप पहले दिन सब कुछ नहीं सीख सक सारी जानकाने नहीं ले सकते हैं कैलकुलिशन क्या है प्रोडक्स क्या है बीवी एमार पी क्या है कंपनिया क्या है और कैसे काम होता है कैसे बिलवड़ा कंपनी हैड ऑफिस जॉइनिंग के वाई सी अरे सब छोड़ो आप मिटिंग में लाओ सब कुछ आसान हो जाएगा कि ने कि वो बिजन से होती है वाले ने जाने वह के दूद जो है आपको लेने जाना पड़ता है और गलत आते तो आपके पास चलके आती है आपकी आदलत ऐसानी से पाधाता है तो यहां पर अगर आपको नए लोगों को एदो थोड़ा सा मैनत करके नए लोगों को जादा से जादा मिटिंग में बैठाना चाहिए बलकि यह टार्गेट होना चीए एक कमिट्मेंट होना चीए अगर जो मैंने का निया डिस्ट्रिबूटर भी अगर चाहे तो जून तक जा सकता है बस एक नियम बना लेक हर अपते में पांच लोगों को मिटिंग में बठाऊंगा एक मेने में बीस लोगों को बठा दूँगा अगर यह काम कर लिया तो गारंटी से जून तक वो टेक्निकल यानि वीकर लेक्षिक पांच लाग हो सकती है बहुत आसानी से हो सकत दूसरे यहारी आती है रिपर शेच की अब हमकर्दारी पेर प्लीह इस्टी लगने बीचे बांट देती मिस्स टेला जितना जदा टर्णोर आपकी कम्पनी का होगा उतना जद आपका कारवार उतर आएगा और एक दिन आप काम करना बंद भी करते होगे तो प्रोडक्स बिखते रहते हैं इसलिए आपका इनका बात ही रहती है scheme की कभी security नी होती है scheme तो कभी भी स्वाह हो जाती है वो भी स्वाह होती है आपको भी स्वाह कर देती है लेकिन ये प्रोडक्स का बिजनस है यहां पे आटा दाल मसाले पापड़ अचार चट्नी दनिया इंग मूंग ये सब चीजर साथ में हजारों प्रोडक्स जो आने वाले हैं लोगों की गरों में यूज होते रहते हैं वो यूज होते रहते हैं तो आपका बिस्स चलता रहता है आपकी stability आपकी security रहती है अब क्योंकि बात आती है रीपरचेश के हम इसको कैसे बढ़ाएं तो यहां पे कंपनी ने एक और तोफा आपको दिया वो तोफा दिया था दो तारिक को हाला कि यह तोफा पहले भी कंपनी दे चुकी थी और दो तारिक को दो जार एकीस के उप्लक्समिक नया तरीका दे करया यहां प bakalım कोई भी आदमी चाहा है कि दृट खोल सकता है ृए स्टोर खोल सकता है धनी दुकान खोल सकता है और ये एक ऐसी दुकान को सकता है जो आपने आप पgef्र्टर घरती पे अनुठी है पूरे विश्व स्टार बिया कि ज्बिश्वय अगी मुइन है अनुठी लिए बिना अलग से कोई लिए बिना कोई फरणीचर लगा है बिना कोई करचा किए बिना को स्टाफ रखें कुछ खर्चा खर्चा अठम नहीं और दुकान चालूगी ना इन्वेस्टमेंट है कुछ तो यहां पर कमनी ने का भी आप एक चाहो तो डिस्प्लेवाल यानि हमा फरम खोलोगे खोलते ही वहां पर आप कंपनी पूछले कि आपका नाम आपका किस एड्रेस पर करना चाहते हो अगले एक मिनिट के अंदर है आपकी यूनिक है आपके एक सोड ले रखाए तापको एक आईडी पर एक ही स्टोर मिलता है आपके स्टोर चालो गया तब बाद आप इस पर पहला प्रोड़क्ट जो खरीदना है क्योंकि स्टोर मोड पर लाना आपको तो आपकी खरिदारी 50,000 की भी हो सकती एक लाग की भी हो सकती लिगने यहां पर कंपनी कम से कम 10,000 की खरिदारी से भी आपका स्टोर चालो कर देती है और पूरे धरती पे इतन चोटा इंवेस्टमेंट से इतना बड़ा करोबार हो जाए ऐसा और कोई कॉंसेप्ट ही नहीं एक जोईता पॉलिस करने की पेटी लगाया तो इसे ज्यादा पैसा लग जाता है पांड की दुकान लगाया तो सिर्फ बीस गुना पैसा लग जाता है और से चलाया तो 40 गुना जाता है नहीं आप खुद अपने जितना चाहिए असपास के लोगों को सेल कर सकते हो और से पक्का बिल बना के लोगों को सामान दे सकते हैं अब यहां पर कंपनी ने स्टोर के साथ में कुछ एक ओफर और दे आपको वह ओफर क्या है कि पंद्रा सो बिजनस वॉलिम की खर तो नहीं करते हो नहीं करते को बात नहीं को जबरदसी नहीं है लग्न अगर आव करते हो तो यहां पे कंपनी आपको पंद्रा सो डीपी का एक्स्टा प्रड़क्स आपको फ्रीब कर दे हैं यह बजित है तो पहले प्रोडॉक्स की और बिलनी नहीं पेल More position स्कीमह आती है या कमपनी कोई माल निकालना चाहती है ने माल पड़ा पड़ा इखटा हो गया है निकालना चाहती है तो स्कीम निकाल देती है या प्रोडक्सी प्राइज पहले से ज़्यादा करके और फिर स्कीम निकाल देती है या चीजें महेंगी होती है उसमें स्कीम निकालती है यहाँ पर तो सब कुछ बहुत रीजनेबल और उसके बाद भी आपको पंद्रा सो का प्रड़क फ्री दे रही है कि कंपनी अपनी पॉकेट से एक्स्ट्रा पैसा खर्च कर रही है ताकि आप रीपर्चेज बड़ा पाऊ कंपनी ने काया दो जारी किसमें आपको बड़ा काम करना है सब आपको रिटेल करने का सेल करने का या वोल्यूम बढ़ाने का तरीका दे रहे हैं अब आपकी टीम में जितने ज़्यादा लोग ऐसा करें आपका बिजनस बढ़ जाएगा आपकी स्पीड दस पंद्रा परसेंट की जिए आपकी 20-30-50 परसेंट की स्पीड हो जाएगी अगर कोई भी कारण है तो कमपनी कहती है अगर आप 2000 बिजनस वोजिम का प्रड़क खरीद लो और जून तक अगर आप ऐसा करोगे तो हम आपको 2000 डीपी का प्रड़क्स इसमें फ्री दे देंगी इसमें आपको डिस्पेवाल कोल लेकि भी जरुत नहीं है इससे कंपनी का इरादा समझ में आता है कि कमपनी का तरीका ऐसा है कि ऐसी ओफर हर घर में चले जाए मतलब किसी को कुछ मतलब ना करने की गुझाए बचे ही नहीं इसके साथ-साथ कुछ अलग से ओफर और मिलती है आपको जहां पर न्यूट्री चार्च कमपनी की तरफ से आपको भी कश होने की सिक्के की वारिस कर दी उन्होंने वह आपको बहुत अच्छे तरीके से मात्रे साथ-सो बिजनस वॉल्यूम का प्रड़क्स करीदने पर आपको फ्री दे देती है और वहां पर आफर आपकी डबल हो जाती है यानि डबल का मतलब यह कि न्यूट्री चार्ज के साथ 400 बिजनिस वॉल्यूम के प्रड़क्स लेते हो तो 700 बिजनस वॉल्यूम न्यूट्री चार्ज का फ्री मिलेगा और साथ BRIAN 2 व्ल्यूम का और कि मैं आपको प्रोड का प्राइज दिखाता हूं कि एक ऐसा चेलेंज आपके बीची में हैं कि जैसे आपके पास अगर जरासा भी मन में कोई डाउट हो आपके पास तो चलो हो सकता नहीं होगा क्योंकि आप आर्सम परिवार से युड़े वे हैं और आज इस मिटिंग में ब किसी भी तरह से चेक करें किसी भी तरह से चेलेंज करें एट एनी साइड चाहे वो प्रोड़क्टी क्वालिटी की तरफ से चाहे प्रोड़क्टी प्राइज की तरफ से चाहे कमनी के आने वाले दिनों में इंकम की तरफ से चाहे कमनी के सप्लाई मेनेजमेंट की तरफ से अच्छा कंपनी की तरफ से हैं आप मैं कहते हुं inception में कि सी कंपनी को चेक करएगा buy Now G मत्रի यह इस की कमाल की पावर है यहां पर अगर आप देखिए के पेफ्ब्ल इंट का मार्केट में कृत्पइस अता है जो कि सो ग्राम पैकिंगे और 12 मर्पी अब सेम टूथपेस्ट आर्सियम का आता है जो कि हिंदुस्तानी आपकी देशी स्वदेशी कंपनी है आपकी कंपनी है वही सो ग्राम का जिसकी एम आर्पी ही 45 रुपए है यहीं कि पहली बात तो एम आर्पी कम है उसके बाद अगर कोई भी डिस्ट्रिबूटर हमारा पैसे गा चतीस रुपए उसको मिलता है और बाद में उसको कमिशन मिल जाता है तो यानि उसको पड़ता तैसी पैसे का और अगर वह डिस्प्लेवाल चालू कर देता है या दो हजार डीपी का पर्टक्स हर मेंने खरिदा सुरू कर देता है तो साथवे मैंने आठवे मैंन किसी भी दुकानदार को पूछो कि यह 100 ग्राम का टूट पेस्ट तो बहरे पास आता कितने का है तो वह चाय कितनी बढ़िया कमनी छोड़के चालू कमनी का भी लेगा ने तो भी इस रेट में उसके पास नहीं आता है जितना बैस्ट प्रोड़क्स हमारा इस रेट में आम आदमी के घर में आता है दुकानदार के जिस रेट में खरेंद नहीं पा रहा है उससे कम रेट में आप आप्वी के घर में आ रहा है अब इस दुनिया में इस ताक्कत को कोई रोक नी सकता यह ब्रिजनस अगर लाग-दो-लाग लोगं के लिए बनाया जाता तो यह टूथ करना है यहां पर हर घर में पहुंचना है तो फरक है नहीं बड़ा फरक है आम आदनी के हर घर-घर में जाना है और यहां पर ऐसा निक मैं क्यों आपको टूथ-पैस की प्राइस दिखा रहा हूं आप कौफी ले लिजी एक सो पचास रुपे की कौफी है आपको नबार पर किंगे रिंका यहां पर आर्सने ग्राम पर आपको और ब्लकुल आप कभी भी कहीं भी जाके चेक कर सकते हो एक यहां पर डेटॉक्स का साबून हमारा जो बड़ा पॉप्लर है और डिटॉल ब्रांड क्योंकि इंटरनेस्टल कंपनी है लूट रही है सालह 140 साल तुस्तानी हो गई 50 रुपे MRP है आर्सिम का 20 रुपे 70 रुपेसे और मैं आपको दावे के साथ बोल तो प्रोड़क्स यूज करके देखिए कोई आदमी आप सब लोग मुझे नहीं पता कौन कहां से है घर में यूज करके देखिए अगर किसी को लगे कि प्रोड़क्स में दम नहीं है तो प्रोड़क्ट वापस भी नहीं करें और दुगने पैसे मेरे से ले जाए मैं पूछूंगा भी नहीं कि आपको अच्छा लगा नहीं लगा अरे आप एक बार करके देखो आप इसकी पॉलिसी को समझे तो सही बिचोलियों के पास इतना पैसा जाता है कि उ पैसलीन 45 रुपे का हमारे को मिलता है यहां पर 17 पर 20% पढ़ता है आधे से कम रेट में बलकि वंतार रेट में हमारे को मिल रहा है इसी तरह से अगर एक ये करके जितने भी प्रॉडक्स आप कुछ भी ले लो आप अचा कई लोग सोचते कि आप कुछ का कंपरेशन दिखा प् therm developed साब too .zip pec लोग सब सब चीजें बैसे मिलेगी लोग केते ब्रन अरे इन वना तो आपने बनाया मार्केट बन ले लोग बंता है आप अगर नहीं ले वैंक्र का रांज का शीच चला जाएगा और अगर किसी चीज चीज्याँपन करने से तस रुपेडा मेरी गारन्टी 10 रुपे का साभण है इसको आप किसी को देखो पूलो घर में एक एक विश्टी को नहीं लाए दस रुपे के साभण कार्सिंग की तहरे किस रूप में और किदर जाने वाली है अभी हम काम करते हैं और हमारा काम करने का तरीका जिसमें बिजनस को कभी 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 ज्यादा करते हैं जाकि जो चार्ड मैंने आपको पहले भी दिखाया और यहां पे हर साल काम करते हर मैंने काम करते हैं तो हमारे का बिजनस में ग्रोथ बहुत ड्रास्टिंग होगी आपको फाइदा बेहिसाब होगा और कमपनी को भी काम करना आसान हो जाएगा और जो कमपनी ने कहा कि अगर आप ग्रोथ की पॉलिसी पे काम करते हों तो पांच साल में जितना पैसा कमपनी अब तक लोगों को दे रही थी यहां पर पीछे रहना ही नहीं है कमपनी सिर्फ आपसे समरपड मांग रही है कमपनी सिर्फ आपसे समरपड मांग रही है इडिकेशन मांग रही है कमपनी सिर्फ आपसे विश्वास मांग रही है कमपनी आपसे ऐसी को चीज मांगी नहीं जिससे आपका एक पैसे का नुक्सान हो जाए हाँ प्राइरिटी और प्राद्मिक्ताथ आपको देनी पड़ेगी अब अभी जो आपकी जो बिसनस में जो चला गया दूसरे साल में रॉयलिटी चला गया तीसरे साल में टेक्निकल चला गया चौते साल में स्टार पल चला गया पांच्वे साल में इमरेल चला गया अब तक ग्रोथ ऐसी थी लेकिन दोजार एक्कीस में ग्रोथ ऐसी होगी अब हमारा ग्रोथ का तरीका यह रहे कर रही है तो 2022 का ग्राफ फिर आपको और आगे जाना है क्यों कंपनी की तैरियां यह पांच साल का बड़ा प्रोजेक्ट है अभी एक साल का आपको एलान किया है तो यह पर कंपनी कोई पीछे रुखने वाली नहीं है पांच साल का प्रोजेक्ट है आपके आने वाले दिनों by solche पांच साल का एक साल में निम्टा दिया तो लोगा र выпуск में कुछ देगी के खाली बेज़ का ने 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 ऐसा नहीं बई है आप यह सोचलों का एक साल में conf간 when play ऑदो 2022 से चेक जिरो कर कि यहां पर इमोशन से बिजनस नहीं चलेगा मैं आप सब लोगों से एक बात कहना चाहता हूं कि देखो अगर आप इमोशन से बिजनस करोगे तो ज्यादा दिनों तक आप बड़े काम याभी के जंडे नहीं गार पाओगे आपको बिजनस पर डिस्प्लीन और मेनेजमेंट करना पड़ेगा देखो मैं छोटी सी बात कहना चाहता हूं कि सब्वोज माली जी है मैं आपका अप्लाइब हो कमनी ने का पच्शीस परसंट ग्रोथ करनी है अब आपको में ने का पच्शीस परसंट करनी है आपको भी कमनी बड़ा रिवार्ड देगी आप सारे लोगों क तो मैं तो गया काम से मेरा तो हो गया पढ़ा गर अगर मैं इमोशनल तरीके से काम करूंगा तो मेरा बंटा धार हो जाएगा मैं आपको आज यहां पे खुला सब के बीच में एक बात कहना चाहता हूं कि इमोशन से नहीं प्रॉफेशन से बिजनस करिए सीखिए समझिए प्लैन करिए नहीं डंग से काम करिए बड़े-बड़े बिजनस और एमपायर इसलिए काम करते क्योंको मुझे डिसिप्लिन त है अगर जादा लेना है तो जादा देना जादा लेने शीवार आप यापने घलती से छोड़ दिओ यह हाइशपी ट्रेन है यह सिथ 578 आजoure देवीयेश फॉर 150 आपने इसको ट्रेन को छोड़ दिया तो फिर ये पकड में आने वाली नहीं है ट्रेन होती तो दूसरे दिन पकड़ लेते लेकिन यह बस यह बिजनस की यात्रा ऐसी है कि जनवरी गया तो फिर आपका गया काम से इसलिए यहां पर छोड़ने की गुझाइस आपके पास है ही नहीं देखिए मेरा सिंपल सा Funda है, बहुत सिंपल बात करना चाहते हूं, बाते मेरे में धायर हो सकता, आपको बहुत बड़ी-बड़ी सेयर कर दी होगी, कुछ बड़ी इंकम के बारे में आपको जानकरी साहर हो सकता, आपको हजम हो या नहीं हो, लेकिन तयार करिए अपने अपक बहुत आसान बिजनस है हाँ आपको कुछ ना सुननी पड़ेगी ना करेंगी लोग बाग काम है उनका वो करते हैं वो तो 20 साल पहले मुझे करते थे आज भी मुझे करते हैं वो तो आपको मुझसे क्या पूरा हिंदुस्तान करता है नकरातमकता तो दुनिया में लोगों के लोगों ने जिस माहल में रहा इसमें सब कुछ ऐसा होता ही है लेकन आ आडिग रहना घटे रहना है प्यक्मिटेंड रहना है आपके पास एक बहुत बड़ा पार्टनर है एक से कमपनी के रूप में जो आपको बहुत कामियाद बनाने के लिए काम करता है और अगर आपने ना सुनने के आद्प ढाल दी, तो दुनिया का सबसे असान काम लगते हैं सबसे आसान, करते जो, मतलब आप रम जओ इस बिजनस में, ना तो सब को करते हैं मुझे भी करते हैं मुझे कोई फरक ही नहीं पड़ता क्योंकि मुझे मुझे मालूम नहीं पड़ता कि कौन क्या कर रहा है मेरे सगे साले ने मुझे मना किया 20 साल हो गए वो अपने घर मेरे घर में मैं आज आज आपके बीच में काम कर रहा हूँ मेरा साल अपने गर्म अपना जंदा कर रहा है मुझे क्या फर्क पड़ता है मैं साले के बिटा रहता था आज आपके बीच में नहीं होता आपके खास-खास मिले वाले मेरे बच्पन के साथी बच्पन के दोस्ति सिदार मुझे सबने मना किया मुझे कोई फर्क नहीं पड़ सबसे आसान काम है कर डालो अगर कर डाला तो आपका परड़ाम भी बहुत बड़ा होगा और अमीर बनने की दोड़ में आप सामिल हो चुके होंगे मेरी बात यहीं पर खतम होती है और मैं वापस माइक दे रहा हूँ जो भी हमारे होस्त है उनको तो उसका बड़ी से बड़ी पिन पर जाना दुनिया की ताद रोग ने सकता है ऐसा ही एक उधारण हमारे सामने है एवरी मंडे एट पीम पर जनोंने अपरी टीम को इस बिटिम को लाए और आज उन्हों का बिजिनिस बहुत शांदा तरी इसी गिरुद कर रहा है और जो अगली आवाद देता हूं मिश्टर जितन सक्सेना परी बेलकम सब जितन सक्सेना जी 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 धन्यवाद रभी साथ जी पेशी चावड़ा जी ने बहुत ही सांदार तरीके से आज दुबारा रिफरेस्ट किया और पिछली बार पिछले हपते के तुल्मा में जो आज बाते बताई हैं वो कुछ फिसेस हैं तुकि आज कहानी के बारे में कुछ बात किया गया पांच मैं मैं आप से बात करूंगा भारत परस के हलागला कोनों से जुड़े हुए सभी सातियों को यतन सक्षेना का नमसकार मैं बेसिकली सतना का रहने वाला हूँ और पेशे से इ दोरान मेरे जीवन में एक सांदर अपरचिनोटी खड़ाई और एक हमारे सीनियर अप्लाइन विरें चौदरी जी के माध्यम से जैसे ही मुझे बिजनेस मिला मेरे घर में चायपत्ती लेकर आये थे और मात्रू समय चायपत्ती ही एक वर्ट हुआ करता था हर्षियम में रही जो आज भी आपके सामने बहुत सारे लोग पढ़े लिखे अनपढ़ हर तरह के लोग करते होंगे लेकिन साथियों उस दोरान कुछ परंपिता परमेसर की ऐसी क्रपा रही कि मुझे वो चायपत्ती पसंद आ गई और उस चायपत्ती के साथ मैंने इस विजनेस को करन सुरू किया लगातार लोगों से बात करता रहा जो आपके साथ आज भी होता है पहले भी होता था लोग मना करते थे हम लोग प्लान दिखाते थे आठ गंटे की बारा गंटे की कड़ी नौकरी के बाद रात को एक घंटे दो घंटे साथ में देना संडे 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 काम करन लगातार बिजनस में सीखना और लगातार लगातार अप्लाइनों के सहयोग से बिजनस को समझता रहा कुछ-कुछ पोईट लांच होते रहे दिरे दिरे पोईट बढ़ते गए और साथियों बहुत ही सांदर तरीके से जीमन में रायल्टी जैसी बात थी ठशैने में मुझे प्राप्त हुई ठेकनिकल जैसी इंकम की बात हुई ठेकनिकल इंकम प्राप्त हुई और तेरे देरे करके वो समय भी आया जब मेरी जो नौकरी की इंकम थी उससे बड़ा RCM का इंकम आना edited शोलो हुआ और वो दिन ऐसे सांदर समय था जम मैं मुझे ऐसा लगा कि जीमन में बहुत कज़ब कुछ सबकुछ सांदर चला है और यही एक बहतरीन जबरजस्त महौल नौकरी करते हुए इस बिज़स को मैंने इस बिज़स को किया पुरे भारत पर में अलग अलग जगह मेरे पोस्टिंग रही है मैं मेगाले मेरा वरतमान में मैं कुछ गुजरात में हूँ जहां पर मैं कुछ गुजरात में हूँ वहां पर मैं बहुत अच्छे प्रोफेशन में हूँ एक डिपार्टमेंट में होडी के पत्पर कारयात हूँ यहां पर वर्तमान में मेरी सेलरी दो लाग रुपे मेने हैं और बहुत सांदर पैकेज है, बहुत जबर्जस तरीके का जीवन चल रहा है और उसके साथ साथ पार्ट टाइम समय निकाल कर एवरी मंडे एट पीम सामपो सुबह जब नौका मिलता है टीम के मेनेजमेंट से मैं काम करता हूँ और बहुत ही सांदर तरीके से आर्शियम में काम करते हुए तकरीवन डेल करोड रुपे मैंने इस बिज्ञस से प्राप्त किये हैं लेकिन साथियों यह पताते हुए मज़ा कुछ और है मज़ा कुछ और है यह बात बड़ी जहवर जस्त है और मैं अभी आपनों को सब को एक पिक्चर बताना चाहता हूँ जो हमारे साथ बहुत सारे साथी जुड़े हैं जिसलिए मैं क्यों करता हूँ यह बिजनेस मैंने भी एक दो मीटिंग में बात को सेर करता हूँ मुझे मालूम है कि I am running 48 मैं 48 साल में जी रहा हूँ और आने वाले 12 सालों बाद जब मैं नौकरी में रहूंगा तो हो सकता है मेरी इंकम महाँ पर 4 लाग होगी 5 लाग होगी और उसके बाद आर्शे में भी इंकम हो सकता है 8 लाग 10 लाग होगी 58 साल जब होगा सातियों तो एक दिन आएगा और मेरे पूरे साती 50-60 लोग डिपार्टमेंट के मुझे बैठाएंगे और एक मेरी फेरवल होगी और मुझे बोला जाएगा सक्सेना जी बहुत अच्छे आदमी थे बड़े होनहार वक्ती थे अपने जीवन ने बड़े सरल की इंकम जीरो हो जाएगी हरो उस दिन पांच लाग की इंकम हमारी जीरो हो जाएगी और उस दिन हम आर्सियम में दो घंटे की जगए 24 घंटे हो जाएंगे हरो उस दिन हम आर्सियम में दो घंटे की घंटे हो जाएंगे और मैं आप सभी नों को यह जहना चाहता हूं कि य परात्मिकता आपने जो भी मैं काम करता हूं उस काम के बाद दूसरी परात्मिकता मेरी हो सकता है एक बिजनेसमें इसमें सफ़ल हो सकता है साथियों हर वक्ति हर तपके का हर वक्ति छोटा लंबा उंचा नाटा को रहा काला सब कुछ सफ़ल हो सकता है सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ चाहिए वह निरंतरता लगातार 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 और इसी बात को समझ के कंप प्रवी दुवेदी जी हैं अनुद दुवेदी जी हैं ऐसे बहुत सारे साथी सभी लोग मिल जुलकर बड़ा सांदर तरह के से बिज्नेस करते हैं और दिन दुगली प्रोग्रेस चल लेए सातियों जब मैं करड़ोपती बन सकता हूं तो आप सभी 100% बन सकते हैं जो जब दिसंबर आएगा उस समय जो महौल होगा कुछ अलग होगा बहुत बढ़िया आप सभी दिन दुगनी राज चोगनी प्रोग्रस करें ऐसी मरी आसा है थैंक यू जै आर्शियम और मैं आप सभी नहों का धन्नवाद देना चाहता हूं कि आप समें बड़े धैरे से मेर लगार चाहते हैsu अजया नहीं कि यूटव जिम औरिया में रहते कई में हमारे गुदों वानिने कि चना घ्यानी की वरसा होति है अमरत की वरसा उती उसका आपको पादा मेलता रहे बुछ आगा याग वाज ध्याम साँख सथी में ब्हुत लिए थैनकि ठुटम्श हर मंडे को कुछ न को जैसा मिलता है कि हमारा जोस कई गुना ज्यादा बढ़ जाता बस इसको जोस को हमें अपने फेल्ड में ट्रांसफर करना है और जिस तरह के से सक्षिना जी ने अपनी कहानी बताई हम चाहते हैं कि हर मंडे एट पीम कोई ने कोई हमारा साथी कुछ आठ दिन में अचीमेंट करके लाएं कि हर मंडे को हमें एक नई स्टोरी शेयर कर पाएं ताकि इस बिजनिस में जो पच्चीज प्रसंड ग्रोथ की बात है वो हंडे प्रसंड हम सब लोग अचीब कर पाएं हर दिन 24 घंटे 360 दन केबल एक साल की बात है यह समझ लीजिए कि ठीक है लेकिन अब जो करने की बारी है आप बिल्कुल कहीं से भी कुछ भी हो जाए ससुराल से मायके से इधर से उधर से माता जी पिता जी सबसे आप परमिसिन लीजिए कि बस आप हमें एक साल के लिए फिरी कर दीजिए साधी होने वाली है तो एक साल के लिए रोग हैं बस एक साल मुझे पर्मिसन दीजिए आपकी अप्लाइन आपकी डाउन लाइन जो भी है तब से आप सब लोग मिलके तानमिल बढ़ाएं और एक साल पूरी जिंदिगी पर भारी पढ़ने वाला मैं चाहता हूं कि सारी जिंदिगी एक तरह और आर सीम की एक साल उस पर भ लोगों को एक बात सेर करना भूल गया और मेरे काल से हमारी जिम्मेदारी भी है कि हमारे बीच में एक ठोड़ी सी दुखत गटना है और बहुत-बहुत बड़ी गटना हो कि जैन साब जो कि आप सब के बिलकोल एक दम सूपर स्टार है और बहुत बड़े स्टार आज बिस इसको लेके बहुत उसा रहता है तो हमारे जो जैन साब है उनके छोटे ब्रादा उनके बिल्कुल छोटे ब्रदर है जिनकी उम्रे मतलब पचास इकाव फिप्टीवन इयर्स की एज होगी और अभी कुछ दिनों पहले उनका देहन्त हो गया और उस वज़े से आज जैन साब हमारे बीच में नहीं है तो मैं चाहता हूं कि हम एक थोड़ी सी देर का मौन वृत हम उनके लिए रखे और उनके आत्मा को सांती मिले और इस्वर उनको मतलब एक अच्छे जगे में उनको अपने पास रखे और उनको अच्छा-च्छा मतलब प्रेरना सोत्र बनाए और हम हम लोगों को उनके मार्क देशन पर चलने के लिए बार्दे करें तो मैं चाहता हूं थोड़ी सी देर का मौन हम लोग रखते हैं ने यहां पर एक छोटी सी बात मैं कहना चाहता हूं दो को बिजनस तो खर अपनी जगह है लेकिन एक जो है सुरक्सा सिक्यूरिटी होश्क की मेरे हैं मीरे करégल involve में ने को बहुत कर्यबी भी है और मन को बहुत करीब से मेरी मतलव हर 15 बीश दिन में एकाद wil highway और अदमियह इतने मस्त मुला थे तो इतने मस्त मुला थे इस अब जैसे कहना ऋन तक सेरो सारी चलना सुरू हो जाती थी और ऐसे जैसे लगता कि बस जीवन जीने का आनंद जैसे वह उठा रहे हूं और अचानक जब उनके बारे में सुना तो एक दम पतन विश्वास नहीं हुआ और मैं खुद बताओं मैं आपको दो तिन दिन तक मुझे इतना मतलब बना शौक लगा मैंने काई यह क्या हो गया है अगर को एक इस तरह का व्यक्ति अगर इस दुनिया को छोड़के जा सकता है तो आखिर हमारे सिक्यूरूटी क्या है ऐसे में अगर आर्शें मिजनस आपके लिए जो भी काम कर रहा है या आपके एक सिक्यूरूटी के लेड़े को किसी की दुनिया में किसी की कि को गारंटी नहीं है लेकिन हम अपने परिवार की एक गारंटी बन सकते हैं और अगर एक साल की जो थियोरी है ये एक साल की थियोरी ऐसी बहुत सारी चीजों को लेके है हम क्यों यहां पर पैसा बहुत बड़ा बनाएंगे यही नहीं है हम एक साल में ऐसा कुछ कर जाएं कि हमारे जीवन में कभी भी पैसे को लेके हमारे परिवार को और हमारे को कभी क बिल्कुल बिल्कुल और विल्कुल हमारे पास जो घ्जावच्छा से संवप्ती है, मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि आज 18 तारीक हो गई है, हमारे पास अब ग्यारा दिन बचे हैं इस मेने के तेरा दिन सोरी तेरा दिन बचे हैं तो अब वो तेरा दिन आपको कैसे काम करना है यह मुझे बताने की जरूत नहीं है और कहते हैं कि जब आखरी के दिन होते हैं तो वो हमारे लिए बहुत महत्पूर्ण हो जाते हैं और आखरी के दिनों म यह आप्सुलिटली एक्स्ट्रॉर्रणरी परसने इस बात को यान मिर्खते हो काम करें अगले मंडे हमारी फिर मुलाकात हो रिया आप अप सब के झाल झाल